नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bhartiya currency पर, जहां दी जाती है पुराने नोट व सिक्कों की सही जानकारी। मैं हूं आपका दोस्त mahesh prajapat। दोस्तों, आज इस video में हम बात करने वाले हैं एक रुपये के स्मारक सिक्कों की। आज इस video में हम जानेंगे ऐसे एक रुपये के स्मारक सिक्कों की कितनी कीमत होती है, वेरी फाइन कंडीशन में ऐसे सिक्कों की क्या कीमत होती है और यूएनसी कंडीशन में क्या कीमत होती है। दोस्तों, यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जो कि ऐसे एक रुपये के पुराने स्मारक सिक्कों की कीमत लाखों रुपये बता देते हैं। दोस्तों, हमारा मकसद है आपको बिल्कुल सही जानकारी देना। आपको ये जानकारी तभी मिलेगी जब आप ये video पूरा देखेंगे शुरू से लेकर अंत तक। अगर आपने ये video अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार हैं तो नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन को भी दबाएं ताकि आने वाली video नोटिफिकेशन आपको मिल सके और सबसे पहले आप हमारा video देख सकें। अगर आपने हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आज इस video में हम बात करने वाले हैं दो स्मारक सिक्कों की। एक तो है jawarlal nehru और दूसरा है महात्मा गांधी। सबसे पहले बात करते हैं jawarlal nehru के सिक्के की। ये स्मारक सिक्का भारत का पहला स्मारक सिक्का है जो कि 1964 में जारी हुआ था। भारत का पहला स्मारक सिक्का श्री jawarlal nehru की मृत्यु के उपलक्ष्य जारी किया गया था 1964 में। इन सिक्कों का जो मेटल है वह है निकल, वजन में 10 ग्राम और साइज 28 एम एम। ये सिक्के का जो ओवर्स भाग है और ये सिक्के का रिवर्स भाग है। सिक्के के टॉप में लिखा गया है अंग्रेजी में jawarlal nehru, बीच में jawarlal nehru की इमेज दिखाई गई है और ईयर दिखाए गए हैं 1889 और 1964। दोस्तों, ये सिक्के भारत के दो मिनटों में जारी हुए थे, बॉम्बे मिंट और कलकत्ता मिंट। दोनों ही मिंट के ये सिक्के कॉमन सिक्के हैं। इन सिक्कों की कीमत की बात करें तो इन सिक्कों की कीमत सिक्के की कंडीशन के हिसाब से होती है। अगर सिक्का फाइन कंडीशन का सिक्का है तो इस सिक्के की कीमत 10 रुपये, वेरी फाइन कंडीशन का सिक्का है तो इस सिक्के की कीमत 25 रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन का सिक्का है तो 60 रुपये, और अगर यूएनसी कंडीशन का सिक्का है मतलब बिल्कुल नया सिक्का है तो इस सिक्के की कीमत 125 रुपये तक जाती है। अब बात करते हैं दूसरे स्मारक सिक्के की।
ये दूसरा स्मारक सिक्का महात्मा गांधी का सिक्का, जो कि महात्मा गांधी के जन्म के 100 साल पूरे होने पर 1969 में ये सिक्का जारी किया गया था। ये सिक्का भी निकल से बना होता है, वजन में 10 ग्राम, साइज 28 एम एम, शेप सर्कुलर है। आप इस सिक्के के ओवर्स भाग को देख सकते हैं, ये ओवर्स भाग है और ये सिक्के का रिवर्स भाग है। रिवर्स भाग में टॉप में हिंदी और अंग्रेजी में लिखा गया है महात्मा गांधी और बीच में इमेज दिखाई गई है महात्मा गांधी की और ईयर दिखाए गए हैं 1869 और 1948। 1869 का मतलब है जब जन्म हुआ था और 1948 जब मृत्यु हुई थी। ये सिक्के भी भारत की दो मिनटों में बने थे, बॉम्बे मिंट और कलकत्ता मिंट, और दोनों ही मिंट के ये सिक्के भी कॉमन है। इन सिक्कों की कीमत की बात करें तो कीमत तय करती है सिक्कों की कंडीशन के हिसाब से अलग-अलग होती है। फाइन कंडीशन का अगर ये सिक्का है तो कीमत जाती है पच्चीस रुपये। अगर यूएनसी बिल्कुल नया सिक्का है तो इस सिक्के की कीमत एक सौ पचास रुपये तक जाती है। दोस्तों, आज के वीडियो के ये थे दो स्मारक सिक्के, jawarlal nehru और महात्मा गांधी। इन सिक्कों की मार्केट में जो प्राइस चल रही है आज के video में बताई गई है। लेकिन दोस्तों, कुछ यूट्यूबर ऐसे पुराने सिक्कों की कीमत लाखों रुपए बता देते हैं और फ्रॉड करते हैं। ऐसे फ्रॉड लोगों से और ऐसे यूट्यूब चैनलों से सावधान रहें, वो आपके साथ कभी भी फ्रॉड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास भी ऐसे पुराने सिक्के हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपको आज की वीडियो कैसी लगी ये भी ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। आज के video में बस इतना ही। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।